सन उन्नीस सौ सैंतालीस बंटवारा दो मुल्कों का। कहते हैं कि हर बंटवारा अपने पीछे कुछ विवादों को छोड़ आता है। ऐसे ही कुछ विवाद भारत पाक बंटवारे के पीछे भी छूट गए।
क्या थी gadar के असली तारा सिंह की कहानी? क्यों नहीं आई थी रियल सकीना अपने रियल तारा के साथ वापस? कहां से शुरू होगा अब gadar to की कहानी का सफर? पंद्रह जून दो हज़ार एक को रिलीज हुई फिल्म gadar एक प्रेम कथा सिनेमा के इतिहास में बेहतरीन फिल्मों में शुमार की जाती है। फिल्म की दमदार कहानी से लेकर कलाकारों की एक्टिंग, डायलॉग, गाने, हर चीज उम्दा थी, जिसे दर्शकों ने खूब पसंद किया था। लेकिन क्या आप gadar की असली कहानी से वाकिफ हैं? अगर नहीं तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि क्या थी रियल लव स्टोरी। साल दो हज़ार एक में रिलीज हुई फिल्म gadar एक प्रेम कथा उस समय की बहुत चर्चित फिल्मों में से एक थी। फिल्म में sunny deol और ameesha patel मुख्य भूमिका में थे। gadar में भारत पाकिस्तान के बंटवारे के समय की प्रेम कहानी को दिखाया गया था, जिसे दर्शकों ने काफी पसंद किया था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस फिल्म की कहानी असली घटना से प्रेरित है? जी हाँ, यह कहानी है बूटा सिंह और जैनब की, और बात है सन उन्नीस सौ सैंतालीस की। यह वह समय था जब देश बंटवारे की आग में जल रहा था। बताया जाता है कि एक दिन बूटा अपने खेत में काम कर रहा था, तभी उसने देखा कि कुछ लड़के एक लड़की के पीछे पड़े हैं। बिल्कुल फिल्मी अंदाज में वह लड़की दौड़ती भागती बूटा से मदद मांगती है और बूटा द्वारा मदद करने के साथ ही दोनों की मोहब्बत का सिलसिला चल पड़ता है। दोनों आगे चलकर शादी तो कर लेते हैं, उन्हें एक बच्ची भी होती है। हालांकि कहानी में असली ट्विस्ट तब आता है जब भारत पाकिस्तान का बंटवारे में भारत आ चुकी जैनब के घर वालों को उनकी बेटी के बारे में पता चल जाता है, जिसके बाद जैनब को कुछ दिनों तक भारत के एक रेफ्यूजी कैंप में रखने के बाद पाकिस्तान भेज दिया जाता है और बूटा और उसकी बेटी यहीं हिंदुस्तान में रह जाती हैं। जैसे कि फिल्म में तारा सिंह और उसका बेटा भारत में ही रह गया था। आगे चलकर जैनब और बूटा की कहानी तब और दर्दनाक मोड़ ले लेती है जब बूटा अपनी पत्नी को खोजते हुए पाकिस्तान जा पहुंचता है और यह पता चलता है कि जैनब अब किसी और की हो चुकी है। बूटा की लाख मन्नतों के बावजूद जैनब उसके साथ हिंदुस्तान वापस लौटने से मना कर देती है। जैनब के इस तरह ना कहने से आहत बूटा लाहौर में ट्रेन के आगे कूदकर जान दे देता है। आपको बता दें कि लाहौर के मियां साहब कब्रिस्तान में आज भी बूटा की मज़ार मौजूद है। आपको बता दें कि gadar का दूसरा पार्ट बनने जा रहा है। इसमें भी बूटा की लाइफ को आगे दिखाया जाएगा। आगे की लाइफ से मतलब है कि बूटा ने कैसे फैसला लिया कि वो मरेगा, कैसे जैनब को पता चला कि बूटा ने अपनी जान दे दी। आपको बता दें कि बेशक यह एक सीक्वल होगा और पहले पार्ट में हैप्पी एंडिंग भी हुई थी, तो फिर कैसे शुरू होगी इनकी अलग कहानी। यहाँ पर यह जानने की ज़रूरत है कि इसमें से एक नई कहानी और नए किरदार के साथ शुरू की जाएगी, जिसमें कहानी को बूटा सिंह की लाइफ से कहीं-कहीं जोड़ा जाएगा। पर अब देखना यह होगा कि आखिर कैसे स्क्रीन पर दिखा पाएंगे डायरेक्टर। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि क्या होगा इसकी ट्रिक, तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ। हम जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, सेफ रहें, बाय बाय।